अब लोग कच्छा सात्वी मतलब क्लास सेवेंथ का एक हिंदी का पेपर करने वाले हैं ठीक है हिंदी का पेपर करेंगे ठीक है अब यह पेपर केंद्रिय भी द्याले में आ चुका है ठीक है लेकिन यह पेपर में आपको इसलिए करवा रहा हूं कि कि 2022 में मार्च और फेबरवरी में कुछ लोगों का अभी फाइनल एक्जाम चल रहा है ठीक है फाइनल और वो लोग रिक्वेस्ट की है हिंदी के लिए भी तो देखिए अब यहां पर फुल मार्क्स 40 है और टोटल टाइम नाइंटी मिनेट्स है ठीक है अब यह इसके लिए कॉस्टड हाई ठीक है अब कोस्टड एक दम बिल्कुल सेम तो नहीं आएगा लेकिन पैटर्न सेम रहेगा ठीक पैटर्न सेम रहाइगा और अगर मैं 20 कॉस्टन्स बता रहाओ तो उस में से 4 या 5 तो मैच करेगहीं करे ठीक है अब देना रहा ठीच है है तो सबसेbersेब पह अहुत प्राचीन नगरी है वारानसी के बारे में बॉला जा रहा है काफी पूराना भारत का नगरी की निर्मल धारा सहorage वर्सों से इसके आंचल में मचल मचल कर बहती है ठीक है मतलब कहने का मतलब जो है कि यह जो वारा नसी है यहां से गंगा रिवर जो है गंगा नदी जो है वो बहती है मतलब मतलब सौ वर्सों से जादा से हो गया ठीक है बहती है ठीक है अब आगे इस नगरी का अपना सेंकड से यह नगरी सिच्छा का बढ़ा केंद्र रहा है ठीक है एजुकेशन का सबसे बढ़ा केंद्र जो है वारा नसी रहा है ठीक है पहले जो है पहले भी पढ़ाई होता था ठीक है तो पहले का जमाना में जो है यह सिच्छा का बहुत बढ़ा केंद्र है और अभी भी है का रजधानी कहा था वारा न सिय को आए पहले था अब रस्टेट नहीं है अब रस्टेट जो है नहीं समझ रेरे ना पहले बोला जा रहा हुब प्राचीर मतलब बहुत पुरान से लगभग धाई हजार वर्स पहले की बात क्रित धाई हजार वर्स पहले किसी को पता नहीं चलता तो इसलिए रिवर बह रही है और यहां पे जो था उनका बिद्याले था था थोड़ा दूर के बाद क्या था था दूर पर थोड़ी दूर तक पाठ साला थी पाठ साला मतलब बिद्याले स्कूल होता है आगे वहाँ आयुर्वेद ठीक है आयुर्वेद क्या होता है जीवन दान देने वाला ग्यान आज जो डॉक्टर्स करते हैं वो जड़ी बूटी के द्वारा करते थे उसी को हम लोग प दूर्वेद की सिच्छा आगे इस पाठ साला के अचारे थे महर्सी सूस्रूद ठीक है अब देखे इसका अचारे कौन था इसका प्रिंसिपल जो था इस स्कूल का वो थे महर्सी सूस्रूद वे स्वैम कासी के राजा ठीक है क्या बोला जा रहा है वे स्वैम कासी के राज जो था उनका दीवोदास जो है काजी का राजा था ठीक है उनके जो है ये मतलब बोल सकते हैं student रहोंगे सिस्से रहोंगे ठीक है आगे बोला जा रहा है दीवोदास को भगवान धन्य वंत्री का अवतार कहा गया है ठीक है अब ये जो दीवोदास थे न वो धन्य वंत्री भ भगवान होंगे उनका आपतार है अब देखे बोला जा रहा है आप से सवाल नीचे किया गया है उसका जवाब दीजिए पहला कोशत पूछा गया है भारत की प्राचीन नगरी का नाम क्या है पैसेज में क्या दिया गया है पुलकता है कपील वस्तु है वारा नसी अलग आज़े बोला जा रहा प्राचीन नगरी में इस्थित नदी कैसी भंचिए है उप आख में लिखा गया था अपसन हम लोगरन मचल है यह जो है सई होगा और पार्ट साला नोलेज होता था यहां से रिलेटेडड नौलेज होता था आपको पता है आयुरवेद से रिलेटेड जो है नौलेज होता था यहीं कि नहीं आईरवेद से, ग, ग is the correct answer, क्या से related था, आईरवेद से, अचारे का नाम क्या था, तो उनका नाम जो था, सू सरूत था, ठीक है, क्या था, सू सरूत, यह option नबर यह जो है, वो correct है, सू सरूत नाम था, भला केंद्र में ब्याकरनिक द्रिश्टी से किस में आता है, ठीक है, बडा केंद्र जो है बडा केंद्र एक जगह है तो उसका ब्याकरनिक द्रिष्टी से क्या है यह जो बडा केंद्र है न यह जगह जो ए स्कूल है यह ब्याकरनिक द्रिष्टी से क्या है संग्या है सर्वनाम है क्रिया है विसेसने क्या है तो कोई आपको पता हुआ खास जगह को खास जगह को संग्या बोलते थे बेक्तिवाचक संग्या तो एक संग्या में आएगा ठीक है क्या है संग्या समझे बड़ा केंद्र समझे आगे बुला जा रहा है काभ्यांस पढ़कर बहुत बरकल्पी अब दूसरा काभ्यांस कभिता दिया गया उसको पढ़ना चीनिया को लाक समझाओ ठीक है क्या बोला जा रहा है चीनिया को लाक समझाओ कि पिंजडे के बाहर धरती बहुत बड़ी है नीर्मम है ठीक है मतलब बोला जा रहा है यहां पर कवीता में कि चीनिया को आप कई बार समझाईए कि पिंजडे के बाहर जो है दुनिया काफी द्धर्ती को इसा काफी बड़ा है और निर्मम है वहाँ हवा में अपनी गंध तक दत versa जो है उनका सारीर महके in the yes इतना बड़ा है कि उसका सुगंध भी नहीं आएगा इतना ज्यादना हवा बैठता है आगे वह बोला जा रहा है यूं तो बहर समुद्र है ब्ला जा रहे कि पिंजड़े के बाहर समूद्र है तो यह समूद्र है नदी है ज़र्ना है आगे दिखते हैं आगे बोला जा रहा है पर पानी के लिए भटकना है अब जब यह बाहर रहेंगे न तो इनको पानी पिंजडा में ऐसे जब पिंजडा में रहते हैं एक पिंज़़ा में रहता है कटोरी होगत वांई हरे चीनिया कहा इसती तब सवाल पूछा जा रहाएं चीनिए believers उस्थित तो आपको पता चल रहाएं पिंजले में है रहा है तो इसका अंसरleben पंजडे में होगा इंग ओप सा answering नहीं काफी काफी सुंर्चा पुछा जा रहा है लिए फच्छी को कीश में भटकना पड़ता है समझे तो आपको पता है पानी के लिए इसको भटकना पड़ेगा है ना बाहर अंदर तो पानी गटक रही है जल कहां भरा हुआ है ठीक है अब बोला जा रहा है कि जल जो है कभीता में कहां भरा हुआ है कटोरी में कुए में गिलास में तो आपको पता है कटोरी में भरा तलाब नदी तो होगा नदी नहीं होगा जर्णा नहीं होगा जल दी जिसमें काफी बड़ा अमाउंट में पानी श्टोर हो सकता आगे देखिए निमलिकिद गाध्यांज को पड़कर बहुत विकल्प ये प्रेसंट काई ठीक है फिर से